बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। आज हम second year biology chapter number 15 यानी जो पहला चैप्टर है Homeostasis, उसके अंदर thermoregulation के बारे में पढ़ेंगे। ठीक है, हम आज के लेक्चर के अंदर thermoregulation in animals and plants दोनों के बारे में पढ़ेंगे। तो सबसे पहले हमें मालूम होना चाहिए कि thermoregulation क्या होता है। इससे पहले हम एक दफ़ा इसके बारे में पढ़ चुके हैं, ठीक है, आपको इसके बारे में आइडिया होना चाहिए। सो thermoregulation किसे कहा था हमने? बैलेंसिंग ऑफ बॉडी टेम्परेचर। ठीक है, यानी बॉडी टेम्परेचर को बैलेंस में रखना, बैलेंसिंग ऑफ बॉडी टेम्परेचर। ठीक है, और ये Homeostasis का ही हिस्सा है, यानी कह लें कि इंटरनल एनवायरनमेंट को प्रोटेक्ट करने का ही नाम है। यानी आपने यानी इंटरनल एनवायरनमेंट यानी इंटरनल जो टेम्परेचर है बॉडी का उसको मेंटेन करना होता है। बाहरी टेम्परेचर चेंज होगा लेकिन बॉडी के टेम्परेचर को जो मेंटेन करने का अमल है उसे हम thermoregulation कहते हैं। सही। ओके, जो नॉर्मल टेम्परेचर होता है ना, लाइक अगर मैं यहाँ पे ड्रा करूँ, सो एक तरफ कूलर टेम्परेचर होता है, फिर बीच में नॉर्मल टेम्परेचर की रेंज आती है, then sorry एक तरफ हॉटर, फिर एकदम कूलर टेम्परेचर स्टार्ट हो जाता है। सही, यानी जो ये येलो लाइन है ये क्या बता रही है कि टेम्परेचर बहुत ज़्यादा हाई है, और जो ब्लू लाइन है ये क्या चीज़ बता रही है कि टेम्परेचर बहुत ज़्यादा लो है। लाइक किस तरह एग्जांपल, मतलब ह्यूमन बॉडी है, ह्यूमन बॉडी का ज़्यादा टेम्परेचर जो सा है वो ऑलमोस्ट रहता है बिटवीन कह लें कि 36, सॉरी इधर 38 आएगा, 38 टू 36 डिग्री सेंटीग्रेड। ठीक है, ये हॉटर होता जाएगा इस तरफ, like this one is hotter, और इस तरह जो है एक कूलर होता जाएगा। ठीक है, सो जो जो टेम्परेचर आगे जाएगा एक कूलर होता जाएगा। तो दोनों किस्म की इन्वायरमेंट के, दोनों किस्म की सिचुएशन के लिए बॉडी के अंदर अडाप्टेशन होना ज़रूरी है। मसलन हार्डर बॉडी के अंदर क्या, हार्डर कंडीशंस के अंदर बॉडी क्या बिहेवियर शो करेगी और कूलर कंडीशंस में बॉडी क्या बिहेवियर, यानी ये दोनों टेम्परेचर एक्सट्रीम्स हैं। इन्हें हम क्या कहेंगे, टेम्परेचर एक्सट्रीम्स, यानी बहुत ज़्यादा गर्म होना या बहुत ज़्यादा कम होना, दोनों टेम्परेचर एक्सट्रीम्स में चले जाएंगे। सो इसके अंदर हम बिहेवियर पढ़ेंगे। तो सबसे पहले हम प्लांट्स के बारे में स्टडी करेंगे। मसलन ये आपके सामने प्लांट्स का स्ट्रक्चर नज़र आ रहा है। सो सबसे पहले हम एक केस पढ़ते हैं कि जब इसका टेम्परेचर ज़्यादा लाइक ये सन है, सो इसकी बहुत ज़्यादा हीट आ रही है, सो इस टाइम ये टेम्परेचर क्या करेगा। सबसे पहले तो इसमें एक जनरल सा फिनोमिना है जो हम पहले पढ़ चुके हैं कि जो रूट्स हैं लाइक they absorb water, ठीक है, वाटर इसमें होता है और ये रूट के ज़रिए अब्जॉर्ब होके अपर प्लांट्स के अंदर जो एरियल पार्ट्स हैं प्लांट्स के उसके अंदर ट्रैवल करेगा। उसके बाद ये जो वाटर ये एवेपोरेट होता है, ठीक है, it is evaporated, ठीक है। और इस सारे प्रोसीजर को हमने क्या कहा था, ट्रांसपायरेशन, ठीक है। वाटर के एब्जॉर्प्शन से लेकर फिर उसके एरियल पार्ट और वहाँ से एवेपोरेट होगा, इसको हमने किसका नाम दिया था, ट्रांसपायरेशन। सो ट्रांसपायरेशन एवेपोरेशन से क्या होगी, कूलिंग जनरेट होगी, ठीक है। जिस तरह आप क्या लेंगे नहाने के बाद अगर पंखे में खड़े हो, ठीक है, तो आपके जिस्म से पानी एवेपोरेट होगा, तो उस तरह कूलिंग आपको फील होती है। सिमिलरली प्लांट बॉडी के बारे में से जब वाटर जो है एवेपोरेट होगा, सो ये कूलिंग सेंसेशन प्रोड्यूस करेगा, सही। सो इस तरह कूलिंग जनरेट होगी। इसके अलावा अगर टेम्परेचर बहुत ज़्यादा हीट अप हो जाए, लाइक अगर टेम्परेचर बढ़ते बढ़ते लाइक 45 से अबव चला जाए, 45 डिग्री सेंटीग्रेड, सो उसके बाद फिर क्या होता है कि प्लांट बॉडी के अंदर एक स्पेशल अडाप्टेशन है, कह लें कि स्पेशल प्रोटीन्स हैं जिन्हें हम हीट शॉक प्रोटीन्स कहते हैं। Heat shock proteins, heat shock proteins क्या करते हैं कि हाई टेम्परेचर्स पे भी जो प्लांट की कह लें कि इंटरनल एनवायरनमेंट है उसको प्रोटेक्ट करती हैं, ठीक है, they protect the internal environment of the plants, सही। सो क्या क्या हो गया, एक तो सबसे पहले ट्रांसपायरेशन होगी कि ज़्यादा हीट अप होगा अगर, तो हीटिंग के अगेंस्ट ट्रांसपायरेशन है जो कि इसका टेम्परेचर बैलेंस करेगी। और अगर टेम्परेचर ज़्यादा हो जाता है, लाइक 40 से अबव चला जाता है, सो हीट शॉक प्रोटीन्स होती हैं प्लांट बॉडी के अंदर जो इसको प्रोटेक्ट करेंगी। वैसे हीट क्या क्या इसका डिसफंक्शन काज कर सकता है, नहीं क्या इसके अंदर एबनॉर्मेलिटी आएगी? सिंपल है कि डीनेचर कर देता है। ज़्यादा टेम्परेचर हो जाए तो जो एंजाइम्स होते हैं ना वो डीनेचरिंग हो जाते हैं। लाइक अगर बहुत ज़्यादा टेम्परेचर है, सो इसे मैं यहाँ पे लिखता हूँ in high temperatures क्या साइड इफेक्ट होता है कि एंजाइम्स जो से वो डीनेचर होंगे। अब आपको पता होना चाहिए कि एंजाइम्स प्रोटीन्स होती हैं और ज़्यादा टेम्परेचर पे वो डीनेचर हो जाते हैं, यानी अपना फंक्शन लूज कर देते हैं, ठीक है। सो <clears throat> ये तो हो गया हार्ड टेम्परेचर के लिए। अब हम आएंगे कि ये कूल टेम्परेचर नहीं कह लें कि लेस टेम्परेचर के लिए क्या बिहेवियर होता है। सबसे पहले तो आपको पता होना चाहिए कि जो कूल टेम्परेचर होता है ना, लाइक इन कूल टेम्परेचर या इन लो टेम्परेचर्स, ये किसको अफेक्ट करेगा? अगेन के ये जो प्लाज्मा प्रोटीन्स होती हैं या प्लाज्मा मेम्ब्रेन प्रोटीन्स होती हैं उनको अफेक्ट करेगा, ठीक है। प्रोटीन्स को अफेक्ट करता है, प्रोटीन्स are affected. और इसके अलावा ये क्रिस्टल फॉर्मेशन कर लेता है, जिस तरह आइस के क्रिस्टल्स बन सकते हैं, ये फिर फ्लो को कह लें कि डिस्टर्ब करते हैं या इंटरनल एनवायरनमेंट को बहुत ज़्यादा इसके डिस्टर्बेंस होती हैं। सो एट हाई टेम्परेचर क्या था कि एंजाइम्स डीनेचर हो जाते हैं, जिसकी वजह से मेटाबॉलिज्म सारा डिस्टर्ब हो जाएगा। लो टेम्परेचर पे क्या होगा कि जो प्रोटीन्स है वो अफेक्टेड हो जाएंगे अगेन, जिस तरह हाई टेम्परेचर पे हो रही थी। इसके साथ साथ क्रिस्टल फॉर्मेशन होती है, लाइक वाटर क्रिस्टल बन जाते हैं विद इन सेल्स और वो डिस्टर्ब करते हैं, ठीक है। सो इसके अगेंस्ट प्लांट बॉडी क्या करती है कि एक तो सबसे पहली बात यह कि plant body is hard, plants are hard, ठीक है, यानी उनके पास सेल वॉल होती है, सो एक किस्म कह लें कि ऑलरेडी हार्ड होते हैं, जिसकी वजह से ज़्यादा हीट पेनिट्रेट नहीं होती। इसके अलावा इनके दो बहुत इंपॉर्टेंट स्टेप्स हैं। सबसे पहले कि वो अनसैचुरेटेड फैटी एसिड्स को, अनसैचुरेटेड फैटी एसिड्स के अमाउंट को बढ़ा देते हैं, ठीक है, कि अनसैचुरेटेड फैटी एसिड्स के अंदर एक एबिलिटी होती है कि ये कह लें कि जो स्ट्रक्चर इसको डिस्टर्ब नहीं होने देती जब तक यानी टेम्परेचर जितना मर्जी से मुराद यानी काफ़ी अगर गिर जाए सो वो उनके स्ट्रक्चर को डिस्टर्ब नहीं होने देती। सो अनसैचुरेटेड वैसे कहते किसे हैं, जिसके अंदर डबल बॉन्ड हो, ठीक है, that contain double bond. से मैं वो केमिस्ट्री का वैसे टॉपिक है, सो उसमें नहीं जाएंगे हम। सो अनसैचुरेटेड फैटी एसिड किसे कहते हैं, जिसके अंदर डबल बॉन्ड हो। इसके अलावा जो दूसरा इसके अंदर एबिलिटी होती है कि ये जो साइटोप्लाज्म की सल्यूट कंपोजिशन होती है, ठीक है, solute composition of cytoplasm, उसको वो चेंज करती है, ठीक है, यानी चेंज कर लेता है प्लांट। सो उसके चेंज करने से क्या होता है कि they can solute composition को चेंज करने से they can survive in low temperature, ठीक है, यानी they can survive in very low temperature, कह सकते हैं कि सुपर कूल एनवायरनमेंट के अंदर भी ये सर्वाइव कर सकते हैं, ठीक है। यानी ये दोनों जो फंक्शन है कि अनसैचुरेटेड फैटी एसिड्स की ये कंसंट्रेशन को इंक्रीज करेगा और दूसरा इसके अंदर सल्यूट कंपोजिशन जो है साइटोप्लाज्म की वो भी चेंज करेगा। वो इस तरह चेंज करेगा कि उसके सर्वाइवल में वो हेल्प करेंगे, वो जिंदा रह सके प्लांट ज़्यादा एक्सट्रीम कंडीशंस के अंदर भी, ठीक है। सो ये अडाप्टेशंस होगी जो कि हमने हार्ड में भी यानी हार्ड टेम्परेचर में पढ़ी और कूल टेम्परेचर में भी पढ़ी। अच्छा, इसके अलावा एक चीज़ और आपके जहन में होना चाहिए, मसलन अर्थ का स्ट्रक्चर आपको मालूम है, लाइक this is अर्थ, ठीक है, थोड़ा सा ओवल सा होता है सही। अब इसके सेंटर से इक्वेटर पास करती है और जो सेंट्रल लाइन है it is more hotter, क्योंकि यहाँ पे जो सन की रेडिएशंस होती हैं डायरेक्ट आगे पड़ती है। मसलन ये सन है, सो इक्वेटर लाइन के ऊपर जो सन की रेडिएशन है वो बहुत ज़्यादा आगे पड़ती हैं, सो यहाँ पे हीट अप होता है एनवायरनमेंट, ठीक है, यहाँ पे एनवायरनमेंट ज़्यादातर हीट अप होगा। और जो जो हम आगे पोलर रीजन पे जाएंगे सो एनवायरनमेंट कूल डाउन होना शुरू हो जाएगा। यहाँ पे इवन आइस होती है, ठीक है, यहाँ पे आपको आइस मिलेगी। सो जो इस रीजन के टेम्परेचर ये एक्सट्रीम लो टेम्परेचर है, एक्सट्रीम लो टेम्परेचर, ठीक है जी। और जो इस रीजन पे आएंगे, ये जो रीजन है बीच में, ये हाई टेम्परेचर का रीजन आ जाएगा, ठीक है। और अगर हम देखें ना तो ज़्यादा फॉरेस्ट आपको इस एरिया में नज़र आएंगे, ठीक है। ये जो एरिया है, इस एरिया जहाँ पे ना ज़्यादा कह लें कि टेम्परेचर हो ना कम टेम्परेचर हो, ठीक है। ज़्यादातर लाइट के जहाँ पे ज़्यादा लाइट पड़ती है ना वहाँ पे आपको ज़्यादा फॉरेस्ट नज़र आएंगे, ठीक है। आप अर्थ का बेशक कह लें कि स्ट्रक्चर जो नक्शा होता है वो उठा के देख लें। सो वजह क्या आती है, क्योंकि यहाँ पे सनलाइट ज़्यादा होती है, इन्होंने फोटोसिंथेसिस करनी होती है तो ज़्यादा वहाँ पे होंगे जहाँ पे लाइट मौजूद होगी, ठीक है। और जो आइस का रीजन होता है यहाँ पे अमूमन कम होते हैं, और इवन जो सैंड बीच में आती है जहाँ पे रेत वगैरह, वहाँ पे भी जो प्लांट्स हैं वो कम सर्वाइव करते हैं। सो ये हो गया thermoregulation in plants, जिसके हमने कह लें कि पॉइंट्स स्टडी किए हैं। अब हम thermoregulation in animals के बारे में पढ़ेंगे। Thermoregulation in animals के बारे में पढ़ने से पहले हम पहले देखते हैं कि हीट ट्रांसफ़र कैसे होती है। हीट ट्रांसफ़र के how an animal body get heat. So let's suppose <clears throat> ये हमारे पास अर्थ है, ठीक है, नहीं ये अर्थ का ग्राउंड है ऊपर, ठीक है, और आप इस पे खड़े हुए हैं, सॉरी, ठीक है यार। सो आपके पास हीट कहाँ कहाँ से आएगी? लाइक सबसे पहले तो सन होगा, सन की रेडिएशन के ज़रिए आपके पास हीट आएगी। वेरी सिंपल है, तो आपको भी मालूम होगा कि जो सूरज की धूप है उसमें गर्मी होती है, तपिश होती है। इसके अलावा कुछ रेडिएशन जो होती हैं वो फ्रॉम अर्थ आती हैं, ठीक है, ये इंफ्रारेड रेडिएशंस होती हैं, सही, यानी इसे हम इंफ्रारेड थर्मल रेडिएशंस कहते हैं, इंफ्रारेड थर्मल रेडिएशंस। सॉरी ये दोबारा रेड लिख रहा हूँ मैं यहाँ पे, इंफ्रारेड थर्मल रेडिएशन कहते हैं हम इसे, ठीक। और ये जो लाइट आ रही थी इसे हमने क्या कहा है, डायरेक्ट सनलाइट, ठीक है, ये डायरेक्ट सनलाइट इंटर हो रही है, ठीक है, जो आपके। फिर कुछ सनलाइट ऐसी होती है जो ज़मीन पे आती है, रिफ्लेक्ट होने के बाद आप तक पहुंचती है, ठीक है। अब ये डायरेक्ट नहीं है, ये रिफ्लेक्टेड सनलाइट हो जाएगी, रिफ्लेक्टेड लाइट, ठीक है। सो तीन आप अपने वेज देख लें कि हीट किस तरह ट्रांसफ़र हो रही है। सबसे पहले डायरेक्ट सनलाइट से ट्रांसफ़र हो रही है, फिर कुछ सनलाइट ऐसी होती है कि जो दूसरी चीज़ों से रिफ्लेक्ट होकर आपकी तरफ आती है, और कुछ थर्मल रेडिएशंस होती हैं या कह लें कि अर्थ की रेडिएशंस होती हैं, उससे आप कह लें यानी इंफ्रारेड रेडिएशन या इंफ्रारेड थर्मल रेडिएशंस होती हैं, ठीक। और फिर कुछ रेडिएशंस आपकी बॉडी खुद बनाती है, ठीक है। Some of the radiation, sorry, कुछ रेडिएशन ये स्माइल कर रहा है, सही है। सो कुछ रेडिएशन इस बॉडी के अंदर से बनेंगे, लाइक this body, यहाँ पे मैं कहाँ पे लिखूँ, यहीं पे लिख देता हूँ, लाइक इसे हम कहते हैं मेटाबॉलिक हीट, ठीक है, कि नहीं आपके बॉडी के अंदर बहुत से केमिकल रिएक्शंस हो रहे होते हैं, उसके ज़रिए जो हीट प्रोड्यूस होगी वो मेटाबॉलिक हीट होगी, ठीक है। ज़ाहिर बात है आपके अंदर भी तो रिएक्शंस हो रहे हैं। सो आपके पास चार पॉसिबल वेज हो गए जिसके ज़रिए से हीट ट्रांसफर हो रही है। अगर हम इसे काउंट करें, सबसे पहले कौन सा है, डायरेक्ट सनलाइट 1, फिर रिफ्लेक्टेड सनलाइट जो दूसरे टकरा के 2, infrared sunlight 3 and metabolic heat जो कि बॉडी के इटसेल्फ जनरेट हो रही है। सो ये 4 पॉसिबल वेज हैं जिसके ज़रिए से हीट गेन हो रही है, सही। अब हम देखेंगे कि इस हीट गेन के अगेंस्ट बॉडी क्या रिस्पॉन्स जनरेट करती है, ख़ासतौर पर एनिमल्स की बॉडी। सो अब हम देखते हैं क्या क्या होता है। मसलन चलें हम थोड़ा सा साइड पे जाते हैं। अब बॉडी हीट रिसीव कर रही है, सही। अब इस तरह हम जो एनिमल्स की बॉडी है इसे दो किस्म में डिवाइड कर देते हैं, ठीक है। अब कौन कौन सी होंगी इसमें, नंबर 1 जो सी है उसे हम कह देंगे poikilotherms. Poikilotherms मसलन मैं एग्जांपल देता हूँ, अगर ये बॉडी जिसको ये हीट रिसीव हुई, सॉरी ये हीट रिसीव हो रही है, ठीक है, अगर इसके अगेंस्ट अपना टेम्परेचर वो चेंज नहीं करता, ठीक है, अपना टेम्परेचर वो चेंज नहीं करता। हाँ, इसकी क्या एग्जांपल दूँ, मसलन फ्रॉग देखा है आपने, मेंढक जिसे कहा जाता है, ठीक है। फ्रॉग जो सा है, मैं उसकी कोशिश करूँगा डायग्राम अच्छी सी बन जाए, क्योंकि इसे लगता नहीं है बनने की। सो जो फ्रॉग है, ठीक है, फ्रॉग ये फॉर एग्जांपल फ्रॉग है, एग्जांपल के तौर पर फ्रॉग है तो नहीं, लेकिन फॉर एग्जांपल आप सोच लें फ्रॉग है, इसमें के पंजे हैं फ्रॉग, ठीक है। अब जो फ्रॉग होता है ना, ये पोइकिलोथर्म में आता है। किस तरह हम साबित किस तरह करेंगे पोइकिलोथर्म में? बेसिकली जब बाहर टेम्परेचर जो है ना बहुत ज़्यादा हीट अप होता है, like up to 40 degree centigrade, और जब टेम्परेचर बहुत ज़्यादा डिक्रीज होता है लाइक 0 डिग्री सेंटीग्रेड, ठीक है, इसकी बॉडी का भी टेम्परेचर हूबहू चेंज हो रहा था, लाइक बॉडी के अंदर भी टेम्परेचर 40 के अगेंस्ट यहाँ पे 40 आ जाएगा, 40 डिग्री सेंटीग्रेड, और 0 के अगेंस्ट 0 आ। बिल्कुल इतना नहीं होता, मसलन 40 है तो ज़ाहिर बात है बॉडी का टेम्परेचर ऑलमोस्ट इसके अगेंस्ट जो सा है वो कह लेंगे 36 39 तक होगा, 37 38 कह लेंगे। 40 के अगेंस्ट जो है चले हम कह लें 38 इसका डिग्री सेंटीग्रेड टेम्परेचर हो, और 0 का अगेंस्ट ये कम से कम 6 डिग्री सेंटीग्रेड पे चला जाएगा, सही। यानी थोड़ी बहुत चेंजिंग होती है, लेकिन बहुत ज़्यादा फ्लक्चुएशन है, किधर 38 डिग्री सेंटीग्रेड और किधर 6 डिग्री सेंटीग्रेड, आप देख सकते हैं, फील कर सकते हैं कितना ज़्यादा टेम्परेचर डिफरेंस आ रहा है बॉडी के अंदर, ठीक है। सो फ्रॉग अपना बॉडी टेम्परेचर मेंटेन नहीं करता, उसे हम किसे कहेंगे, क्या कहेंगे, पोइकिलोथर्म्स। सो इसकी एग्जांपल्स में क्या क्या आ जाता है, इसमें रेप्टाइल्स आ जाते हैं, एक तो एग्जांपल रेप्टाइल्स की हैं, रेप्टाइल्स जिस तरह फ्रॉग वगैरह है। फिशेज हैं कि जो अब आइस में रहेगी ना फिशेज, यानी जो बर्फ़ में रहती हैं उसका टेम्परेचर बहुत ज़्यादा लो होगा, जो गर्म पानी में रहेंगी उनका टेम्परेचर ज़्यादा होगा, सही। फिशेज भी अपना टेम्परेचर मेंटेन नहीं करते। और इस तरह और भी वर्टिब्रेट्स हैं जो पोलर रीजन्स में रहते हैं, मसलन वर्टिब्रेट्स की और भी काफ़ी एग्जांपल्स हैं जो कि इसके अंदर आती है। मसलन जो पोलर रीजन यानी बर्फानी जिस तरह जानवर होते हैं वो अपना टेम्परेचर मेंटेन नहीं करते, इस तरह जो ज़्यादा गर्मी वाले इलाके में रहते हैं वो भी मेंटेन नहीं करते, सही। सो ये हो गए पोइकिलोथर्म्स। पोइकिलोथर्म्स किस तरह डिफाइन करेंगे, यहाँ पे मैं नीचे डेफिनेशन लिख देता हूँ, ऊपर ही लिख देता हूँ बल्कि। They do not change their body temperature, ठीक है, अपने बॉडी टेम्परेचर को चेंज नहीं करते विद रिस्पेक्ट टू इन्वायरमेंट, ठीक है, कि इन्वायरमेंट के लिहाज से वो अपने बॉडी टेम्परेचर को चेंज नहीं करते। मतलब अगर बाहर टेम्परेचर ज़्यादा है तो इनका भी ज़्यादा हो जाएगा, अगर बाहर कम है तो इनका भी टेम्परेचर कम हो जाएगा, सिंपल। अच्छा, इसी को हम थोड़ा ग्राफ में भी स्टडी कर लेते हैं। नीचे मैंने ग्राफ रखा हुआ है, मैं भूल ही गया कि इसमें मसलन ये पोइकिलोथर्म्स है, ठीक है। सो अगर हम देखें यहाँ पे टेम्परेचर कम है, जो बाहर का टेम्परेचर है, सो इनका बॉडी का टेम्परेचर भी कम है। जो जो हम टेम्परेचर बढ़ा रहे हैं, मसलन यहाँ पे अब टेम्परेचर हमने ज़्यादा कर दिया, इनका बॉडी का टेम्परेचर भी ज़्यादा हो गया। देखा, बड़ा सिंपल सा। सो इसके अगेंस्ट जो होम्योथर्म का अगर ग्राफ नजर आपको नजर आ रहा है बीच में, ये होम्योथर्म है। होम्योथर्म से अगर आप देखें, सो अगर टेम्परेचर कम है इसके अगेंस्ट, मतलब मैं चले यहाँ पर कलर चेंज कर देता हूँ, लाइक let's suppose ये वाला। सो अगर टेम्परेचर कम है, बॉडी टेम्परेचर ऑलमोस्ट उसी के इर्द गिर्द ही है, ठीक है। अगर टेम्परेचर ज़्यादा है, so again body temperature almost उसी के इर्द गिर्द है, थोड़ा सा ऊपर होगा लाइक this, ठीक है। सो अब इनके दरमियान चेंजेस बहुत कम आई हैं, ठीक है, जबकि ये जो हमने पैरामीटर पढ़ा है लाइक ये, इसके अंदर चेंजेस बहुत ज़्यादा आ रही हैं, सही। सो जिसका टेम्परेचर चेंज नहीं हो रहा है एनवायरनमेंट के सामने, एनवायरनमेंट में लो है तो उसका भी लो है, तो उसे हम पोइकिलोथर्म्स कह देंगे। और जो जो अपना टेम्परेचर मेंटेन करेंगे उन्हें हम homeotherms कहेंगे। यानी ये मैंने सारा गंद लगा दिया, सो एक्चुअल ग्राफ की शक्ल ऐसे थी, ठीक है, homeotherms और पोइकिलोथर्म्स। सो ये आप कह लेंगे टेम्परेचर बेसिस के ऊपर हमने एनिमल्स की क्लासिफिकेशन कर दिया। ओके, ये तो सिंपल था, ठीक है। लेकिन फिर बाद में प्रॉब्लम क्या आया, यानी साइंटिस्ट जो स्टडीज़ कर रहे थे टेम्परेचर चेंजेस को, बस हम फ्रॉग का केस उठाते हैं। सो बाहर टेम्परेचर 40 डिग्री सेंटीग्रेड था तो फ्रॉग का ऑलमोस्ट 38 डिग्री सेंटीग्रेड, बाहर टेम्परेचर 0 डिग्री सेंटीग्रेड था उसके अगेंस्ट इसका 6 डिग्री सेंटीग्रेड। सो ये थोड़ा बहुत टेम्परेचर में फ़र्क आ रहा था, ठीक है, कि यानी ये थोड़ा बहुत हीट जनरेट या फिर ज़्यादा टेम्परेचर तो हीट लॉस कर रहे थे, ठीक है। सो यानी कुछ ऑर्गेनिजम्स के अंदर ये एबिलिटीज़ होती है कि वो हीट जनरेट या फिर हीट लॉस करें, ठीक। कुछ ऐसे जो ऑर्गेनिजम्स जो बिल्कुल नहीं करते, ठीक है। तो इन चीज़ों में फ़र्क डालने के लिए फिर हमें तीन डेफिनेशंस बनानी पड़ी, ठीक है। अब जो मॉडर्न कंसेप्ट है ना, आप कह लेंगे thermoregulation के बेसिस के ऊपर, वो तीन किस्म के हैं। एक इसमें आता है इंडोथर्म। इंडोथर्म तो बहुत सिंपल है कि वो ऑर्गेनिज्म जो कह लें कि अपना टेम्परेचर मेंटेन कर सकते हैं, अपना टेम्परेचर मेंटेन करने यानी they can maintain body temperature by metabolism, ठीक है, कि बॉडी के अंदर जो रिएक्शंस हो रहे हैं उन्हीं के जरिए अपना टेम्परेचर मेंटेन करेंगे, सही। जो हमने मतलब यहाँ पे जो कह लें कि सिंपल जो हमने homeotherms पढ़े थे ना, they are just like endotherms, ठीक है, इसे हम homeotherms कह देते हैं, सिंपल। ये तो एक जैसी डेफिनेशन है homeotherms. फिर इन्होंने आगे जो कह लें कि poikilotherms है ना, उनकी दो ब्रांचेस बना दी। बस एक उन्होंने कहा जी ectotherms हैं, ectotherms, ठीक है। ectotherms कह लें कि ये अपना बॉडी टेम्परेचर रेगुलेट नहीं करते, लेकिन इनके अंदर एबिलिटी होती है, ठीक है, they can, इनके अंदर एबिलिटी मौजूद होगी, लेकिन ये एबिलिटी बहुत लो लेवल की होगी, ठीक है। They can maintain या कह लें कि low level metabolic heat changes, ठीक है। इसके अंदर सो इनकी low level of metabolic heat generation होगी या हीट चेंजेस कह लें, ठीक है। इसके अगेंस्ट ये मोस्टली क्या करते हैं, mostly absorb heat from surrounding, कि अपने इर्द गिर्द से ये कह लें कि हीट को एब्जॉर्ब करेंगे, ठीक है। ये नहीं, ये सेकंड टर्मिनोलॉजी में आ गए। और फिर जो एम्फीबियंस वगैरह थे, फिशेस, एम्फीबियंस जैसे फ्रॉग्स वगैरह होते हैं, रेप्टाइल्स जिसे कह लें, रेप्टाइल्स की कैटेगरी में भी डाल सकते हैं, मोस्ट वर्टिब्रेट्स कह लें, मोस्ट वर्टिब्रेट्स इस कैटेगरी के अंदर आ जाएंगे जो low level metabolic heat generate करते हैं, ठीक है। यानी इनका बॉडी टेम्परेचर वेरी करेगा, लाइक यहाँ पे जो हमने ग्राफ में पढ़ा था poikilotherms, लेकिन फिर भी थोड़ा बहुत इनकी बॉडी टेम्परेचर में यहाँ पे फर्क आएगा, ग्राफ इस तरह का बनेगा, ठीक, कि थोड़ा बहुत रेगुलेट करेंगे अपने टेम्परेचर को। फिर एक थर्ड टाइप है जिसे इन्होंने हेट्रोथर्म कहा है, ठीक है, यानी थर्ड टाइप आ जाएगी हेट्रोथर्म्स। हेट्रोथर्म्स बड़े डिफरेंट किस्म, इन दोनों से डिफरेंट किस्म के हैं, सॉरी हेट्रो डिफरेंट लिखने लगे हम, हेट्रोथर्म्स इनसे डिफरेंट है। हेट्रोथर्म्स किस तरह डिफरेंट होते हैं कि इनके अंदर एबिलिटी होती है, ठीक है, they have ability to produce heat या एबिलिटी टू रेगुलेट टेम्परेचर, यानी ये टेम्परेचर को रेगुलेट कर सकते हैं, सॉरी टेम्परेचर को रेगुलेट, यानी they have ability to regulate temperature but do not regulate, ठीक है, बट do not, normally ये अपना टेम्परेचर नहीं करते, यानी उनका बॉडी का इंटरफेस ऐसा बन चुका होता है। इसकी एग्जांपल्स के अंदर ना, यानी हेट्रोथर्म की एग्जांपल के अंदर बैट्स आ जाती हैं, चिमगादड़ जिसे कहा जाता है। इसके अलावा हमिंग बर्ड्स आपने सुना होगा, ठीक है, हमिंग बर्ड बहुत छोटा सा होता है, हमिंग बर्ड, सही, ये इसकी एग्जांपल्स के अंदर आ जाती हैं, सही। सो यानी हमने टेम्परेचर बेसिस के ऊपर ऑर्गेनिजम्स की क्लासिफिकेशन कर ली। सबसे पहले तो हमने इसकी दो क्लासेस बनाई, पोइकिलोथर्म्स था एंड सेकंड वाज homeotherms, ठीक है। पोइकिलोथर्म्स कौन सा था? जिनके बॉडी टेम्परेचर जो सा है वो चेंज नहीं करता विद रिस्पेक्ट टू एनवायरनमेंट, सही, यानी जो एनवायरनमेंट का टेम्परेचर होगा वही उनके बॉडी का टेम्परेचर रहता है। इसमें रेप्टाइल, फिशेज, वर्टिब्रेट्स और पोलर वगैरह रीजन पे जो एनिमल्स होते हैं, सही। फिर दूसरा homeotherms था, homeotherms मैं यहाँ पे लिखना भूल गया। सेकंड क्लास क्या थी? होम्योथर्म। होम्योथर्म क्या था कि जो रेगुलेट करते हैं body temperature, regulate their body temperature. फिर हमने ग्राफ भी डिस्कस किया था कि लाइक ये पोइकिलोथर्म्स अगर बाहर का टेम्परेचर कम है तो बॉडी का टेम्परेचर भी कम होगा, बाहर का टेम्परेचर ज़्यादा है तो बॉडी का टेम्परेचर भी ज़्यादा होगा। पोइकिलोथर्म्स के अंदर आ गए। homeotherms की ये ग्राफिकल रेंज आ रही है कि टेम्परेचर इंक्रीज हो या डिक्रीज हो वो एक नैरो रेंज के अंदर रहेगा, ठीक है, ये इसकी रेंज बन रही है, सही। फिर रिसेंट डेफिनेशन के मुताबिक हमने इसकी तीन क्लासिफिकेशन की, जिसके अंदर endotherms जो कि होम्योथर्म भी थे, ठीक है, यहाँ पे मैंने डिफाइन किया maintain body temperature by metabolism, यानी इंटरनल मैकेनिज्म के जरिए ये अपना बॉडी टेम्परेचर को एक लिमिट के अंदर रखते हैं या नॉर्मल लिमिट के अंदर रखते हैं। जबकि जो पोइकिलोथर्म्स थे उनको हमने दो कैटेगरीज के अंदर मजीद डिवाइड कर दिया, जिसमें एक ectotherms हैं जो low level metabolic heat generate करते हैं और ज़्यादातर हीट जो उनसे सराउंडिंग से एब्जॉर्ब करेंगे, लाइक फिशेज है, एम्फीबियंस, वर्टिब्रेट्स, जो मोस्टली वर्टिब्रेट्स इसमें आएंगे, अच्छा, endotherms की एग्जांपल के अंदर मैमल्स हैं, मैमल्स जिस तरह ह्यूमन बींग्स हैं और बर्ड्स वगैरह आ जाते हैं, ठीक है, ये भी ध्यान में रखनी है आपको, मैमल्स एंड बर्ड्स। जबकि एक्टोथर्म में जो है फिशेज, एम्फीबियन, वर्टिब्रेट्स, और लास्ट में हेटेरोथर्म्स कौन से हैं जिनके अंदर एबिलिटी है कि वो टेम्परेचर रेगुलेट कर सकते हैं लेकिन वो जनरली रेगुलेट नहीं करते। इसकी एग्जांपल में बैट्स, हमिंग बर्ड्स वगैरह। सही। सो ये आज के लेक्चर हम यहीं तक करेंगे। अगले लेक्चर के अंदर हम देखेंगे कि जो एनिमल्स हैं टेम्परेचर रेगुलेट किस तरह करते हैं, यानी उनके अडाप्टेशंस क्या थी। सो आज के लेक्चर के अंदर हमने ज़्यादातर प्लांट्स को फोकस किया शुरू में कि प्लांट्स किस तरह अपने बॉडी टेम्परेचर को बैलेंस करते हैं, यानी हार्टर एक्सट्रीम कूलर और हार्डर कंडीशन के अंदर किस तरह बैलेंस करते हैं। सो दोनों केसेस पढ़े, लाइक अगर टेम्परेचर बहुत ज़्यादा है सो एवेपोरेशन होगी या ट्रांसपिरेशन जिसे कहा गया था, जिसकी वजह से कूलिंग होगी। और अगर टेम्परेचर, इसके अलावा हीट शॉक प्रोटीन थी सेकंड स्टेप था, ये ट्रांसपिरेशन फर्स्ट प्रायोरिटी होती है। और अगर टेम्परेचर बहुत ज़्यादा हो जाए लाइक 45 तक चला जाए सो हीट शॉक प्रोटीन्स होती हैं जो कि इसकी कह लें कि हीट एब्जॉर्ब करती हैं और एंजाइम्स को डीनेचर होने से बचाती हैं। और नुकसान कहता है कि at high temperature enzymes denature हो जाते हैं, और अगर टेम्परेचर लो हो जाए प्रोटीन्स अफेक्ट होंगे अगेन, खासतौर पर जो मेम्ब्रेन प्रोटीन्स होती हैं, प्लाज्मा मेम्ब्रेन प्रोटीन्स, और दूसरा क्रिस्टल फॉर्मेशन हो जाती है, लाइक वाटर का आइस बन जाएगी, ठीक है, आइस ICE, ठीक है, कि बर्फ़ के क्रिस्टल्स बन जाते हैं सेल्स के अंदर। फिर हमने अडाप्टेशन की बात की तो प्लांट्स मोस्टली हार्ड होते हैं, so they resist the temperature changes, mostly temperature को रेजिस्ट करते हैं। लेकिन अगर फिर भी जिस तरह कोई कहने के छोटे प्लांट्स होते हैं उनके अंदर फिर कुछ मैकेनिज्म्स होते हैं, like they have unsaturated fatty acids, ठीक है, उनका लेवल ज़्यादा कर देते हैं। अनसैचुरेटेड से मुराद उनके अंदर डबल बॉन्ड होता है, ठीक है, फैटी एसिड्स की कैटेगरी जिसके अंदर डबल बॉन्ड पाया जाता है, डबल या फिर ट्रिपल बॉन्ड भी होता है, ये दोनों अनसैचुरेशन की निशानी है। सो ये भी टेम्परेचर को मेंटेन रखते हैं। दूसरा सल्यूट कंपोजिशन चेंज कर जाती है साइटोप्लाज्म, जिसकी वजह से टेम्परेचर रेगुलेट होता है, सही। और फिर ये सर्वाइव करते हैं वेरी लो टेम्परेचर में। फिर हमने ये अर्थ के लिहाज से थोड़ा सा एक्सप्लेन करने की कोशिश की कि अर्थ में ये ऊपर पोलर रीजन है जहाँ पे एक्सट्रीम लो है, फिर जो बीच में इक्वेटर है जहाँ पे बहुत ज़्यादा हाई टेम्परेचर है। सो मोस्टली प्लांट्स इस एरिया में पाए जाते हैं क्योंकि यहाँ पे डायरेक्ट ही सनलाइट आके पड़ती है, ठीक है। फिर हमने एनिमल्स पे आए तो हमने कहा जी पॉसिबल हीट ट्रांसफ़र कहाँ कहाँ से हो सकते हैं, तो इसमें 4 वेज थे। एक तो डायरेक्ट सनलाइट है कि लाइक ये सन है, सो सन से डायरेक्ट लाइट आ रही है, ये एब्जॉर्ब होगी। फिर कुछ रिफ्लेक्टेड लाइट होगी मुख्तलिफ ऑब्जेक्ट्स पड़ने के बाद आपके पास आएगी। फिर इंफ्रारेड थर्मल रेडिएशन होगी जो अर्थ में से आपकी बॉडी में ट्रांसफ़र होगी। और लास्ट फोर्थ वन जो आपकी बॉडी खुद हीट जनरेट करेगी। सो तो ये हीट सोर्सेज हो गए जिसके अगेंस्ट फिर हम आगे मैकेनिज्म पढ़ेंगे किस तरह ह्यूमन बॉडी या फिर एक एनिमल की बॉडी रेगुलेट करती है टेम्परेचर को। सो आज के चैप्टर में हमने यहाँ तक ही पढ़ना था।